कि तो FIR Joo वेलेवें व्लकम बइक टो अनद्री वीडियो सो आज की वाली वीडियो में हम अपने 5् Hee मैं आईंड डिटेक्टिंग की स्क्रिप्ट को अड़ ने हुआ हैं जिसमें आपको एक में डिटेक्टिंग डिवाइस मिल जाता है जिसमें आप अपने coding rewards addon कर सकते हो जिस preferred location पे आप इस detector को use करते हो तो वहाँ पे आपको rewards में item देखने को मिल जाते हैं वो भी आप config file से easily change in कर सकते हो तो इसके link में आपको मेरी website पे देदूँगा वहाँ से आप इसको easily download कर सकते हो तो यहाँ पर आजाने के बाद इसको latest one download कर लेना है then जब आप scroll down करोगे तो यहाँ पर आपको इसको dependency देखने को मिल जाती है क्यों भी को framework के साथ वर्क करता है तो simply इसको आपको open कर लेना है then come back to your resource folder then just drag and drop rename the script name okay so इसके बाद आपको क्या करना है आपको item add करना है so come back to qb course shared and items तो यहाँ पर आपको एक item देखने को मिल जाते हैं तो यहाँ पर इन items को आपको अपने share.lua में install करना है so simply just copy कर लेना है पूरे फाइल को and then उसके बाद आपको यहाँ पिसको paste कर देना है so यहाँ पर इतावक हमारा complete हो गया है then उसके बाद आपको क्या करना है you have to come to qb inventory for the images of the items तो इसमें आ जाना है for images आपको old one इसको install करना है sorry download करना है old one file में आपको images देखने को मिलती है and latest one में आप वाली file देखने को नहीं मिलती तो आपको old one आपको download कर लेना है then उसके बाद आपको इसको सभी को copy कर लेना images को then अपनी qb inventory आ फिर जो भी inventory आप यूज कर रहे वहां पर आपको paste on कर देना इन सभी सीजों को so यह हमारा complete हो गया है then okay so यहां पर इसके अलावा जिपता भी details हो रहा है आपको यहां पर देखने को मिल जाता है आप अपने coding setup भी कर सकते हो config file में तो इसके बाद अभी क्या करना है okay so यहां पर आपको item देखने को मिलता है इसको आपको copy कर लेना है and अगर आप चाहते हो कि क्यूभी soaps like कोई soap पे दिखें like hardware store या फिर आप अलग से कोई soap create करके उसको item इसमें डालना चाहते हो इसको so आप वहां पर इसको install कर सकते हो so अभी के लिए हम इसको hardware store में like put कर देते हैं so just come here paste it one six one six so यहां पर हमारा complete work हो गया है then उसके बाद आपको server को start कर देना है and मैं join के आपको दिखाता हूं यह basically work कैसे करता है okay so हम server में आ गए है then simply आपको करना गया है आपको जाने hardware store पे cause we add the item in hardware store आपने जहां पर भी उसको item को add किया है तो वहां से आप इसको buy कर सकते हो so we just add one and if you are using this right here it will so like it's not a suitable location for detecting so उसके लिए आपको क्या करना है उसको अपको अपने resources में जहां पर आपने इसको paste किया था वहां पर आजाने यह दैन उसके बाद config file and यहां पर आपको सभी locations देखने को मिल जाती है so first we will go to the pad location just TP there तो यह आपको यहां पर देखने को मिल जाता है and यहां पर आप जित्ता भी items आपको मिलता है metal detection से उसको आप यहां पर sell out कर सकते हो and इसकी location आप यहां से change कर सकते हो अपने coding जहां पर भी आप रखना चाहते हो and उसके बाद आपको next जो देखने को मिलती है जो आपको इसकी locations देखने हो मिलती है so यहां पर three locations दे रखे हैं इसमें आप अपने coding remove और add कर सकते हो जित्ती locations आप add और remove करना चाहते हो वह आप कर सकते हो okay so देख सकते हो हम location पर आ गए है and यहां पर हम metal detecting use कर रहे है so यहां पर कुछ search हो रहा है so हमें sound भी देखने को मिल जाता है and यहां पर अभी हमें कुछ नहीं मिला है so we will try this again so देख सकते हो यहां पर हमें iron dress मिल गया है and two iron dress मिले हैं हमें दो item देखने को मिल गया है यहां पर and इसके अलाव आप अपने coding like बाखी जगह पर भी search कर सकते हो इसको use करके तो वहां पर भी आपको काफी items देखने को मिल जाते हैं मैंने आपको cell locations बता दी है and वह आपको config file में भी देखने को मिल जाती है आप वहां से like उसकी locations को change out भी कर सकते हो अपने coding so that's all for today's video I hope यह वाला video आपको अच्छा लगोगा वीडियो करता लगा तो वीडियो को एक like कर दूं till then मिलते हैं next studio में तरते के लिए bye bye take care and have a good day